So guys, finally Poco M2 device में MIUI 13 based on Android 12 का new software update मिलना start हो गया है लेकिन यार यह जो update देखने के लिए मिला है वो pilot users को यह update देखने के लिए मिला है So guys, सभी users को यह update कब तक देखने के लिए मिला है इसके वारे में हम बात करेंगे, इसी के साथ में हम बात करेंगे यार यह update में आप लोगो को क्या कुछ नीफ फीचर से देखने के लिए मिला है और यह update का आप लोगो फाइल से जी कितना देखने के लिए मिला है So guys, अगर आप भी है Poco M2 device के users तो यार आप वीडियो को ना सुरू से इन तक जरूर वाश करना Because maybe आप लोगो के लिए ये वीडियो बहुत important हो सकता है वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल को पहली बार विजिट कर रहे है तो सब्सक्राइब करके बेल नॉटिफिकेशन को ज़रूर प्रेस कर लेना इसी के साथ मैं अगर आपने अभी तक टेलिग्राम गुरूप को ज़रूर नहीं किया है तो आप लोगो को लिंक के डिस्क्रिप्टर में देखने के लिए मिल जाएगा तो टेलिग्राम गुरूप को भी ज़रूरूर का लेना तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो finally POCO M2 device में MIUI 13 based on Android 12 का new software update मिलना start हो गया है जिस update का version आप लोगो MIUI 13.0.2.0 का देखने के लिए मिल जाता है लेकिन यार यह जो update अभी देखने के लिए मिला है ना वो pilot users को देखने के लिए मिला है कुछी users को देखने के लिए मिला है इससे पहले हम बात करते हैं यार यह update का आप लोगो file size कितना देखने के लिए मिला है यार आप लोगो यहाँ पर file size 2.6 GB का देखने के लिए मिल जाता है यार आप लोगो दो update एक ही साथ में देखने के लिए मिलता है MIUI 13 and Android 12 का इसी वैसे आप लोगो file size थोरा सा लंबा देखने के लिए मिला है अगर बात करें चेंज लोग के बारे में तो वही है यार आप लोगो July 2022 का security patch देखने के लिए मिल जाता है उसके बाद आप लोगो इस update में Android 12 का भी update देखने के लिए मिल जाता है जो कि guys आप इस समय सकीन पर भी देख सकते हैं कि क्या क्या कुछ changes से देखने के लिए मिला है वैसे guys आप लोगो मालम होगा कि MIUI 13 based on Android 12 के update में ना काफी सारा exciting features से देखने के लिए मिलता है तो guys इस device में जो अभी MIUI 13.0.2.0 का जो update देखने के लिए मिला है तो guys अगर हम बात करें कि जिन Poco M2 device के users को MIUI 13 based on Android 12 का update देखने के लिए नहीं मिला है तो उन्हें update कब तक देखने के लिए मिलेगा यार देखो अभी डो बार pilot users को update देखने के लिए मिल गया है अगर इस update में कोई भी major bug and issue देखने के लिए नहीं मिलता है तो उसके एफ्रोक्स 1 week बाद सभी users के लिए update मिलना स्टार्ट हो जाएगा लेकिन यार update जो देखने के लिए मिलेगा ना वो कई सारे batches में देखने के लिए मिलेगा एंड अप्डेट जो एक बार देखने के लिए मिलता है तो आज इसी वैसे आप थोड़ा सा alert रहके setting and software update पे किलिक करके ना update को check करते हैं आप्डेट कई सारे batches में roll out होता है तो जो users active रहते हैं आप्डेट को check करते हैं तो उन्हें update देखने के लिए मिलता है तो वो अपने device को update कर लेते हैं इसी वैसे आप थोड़ा सा alert रहके अपडेट को check करते हैं वैसे यार फिर से Poco M2 डिबाइस में विंवाइट 13 वेजड़ान एंडवाइट 12 का update मिलना इस्टार्ट होगा यार आप लोग को inform कर दूँगा इसी चैनल पे न्यूव वीडियो के जरीए शोगा शैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को जरूर प्रेस कर लेना इसी के साथ में अगर आपने अभी तक टेलीग्राम गुरूप को जोईन नहीं कर तो यार आप लोग को लिंक डिस्किप्शन में देखने के लिए मिल जागा टेलीग्राम गुरूप को भी जोईन कर लेना शोगा इस फिलाल में अभी के लिए नहीं आई होप कि आप लोगों को वीडियो पसंद रहा होगा वीडियो पसंद रहा है तो वीडियो को लाइक जोड़ कर देना और है इस वीडियो के बारे में आपका कोई भी ओपीनियल हो तो कॉमेंट सेक्साइमना है जरूर मैंसन करना है और यह वीडियो का आप अपने दोस्तों में जरूर शेयर करना है तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में